स्टूडेंट्स, आप सभी O Level स्टूडेंट्स का मेरे MeeNCaT PC के चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में आप सभी को Nielit के द्वारा जो हमारा O Level के फर्स्ट सेमेस्टर का Paper 1 है, Paper 1 जिसका नाम क्या है, IT and network, information technology and network. इसका जो कोड होता है M1R5 है। M1R5 जिसका कोड है, Nielit के द्वारा दिया गया कोड M1R5 है और M1R5 का नाम IT and network है, जो हमारा Paper 1 कहलाता है। आज इसके सिलेबस के बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा। M1R5 के सिलेबस के बारे में आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। M1R5 के सिलेबस में जो आपका चैप्टर नंबर 1 है, ध्यान से देखिएगा। आपके चैप्टर नंबर में 1 में introduction to computer, introduction to computer में आपको क्या-क्या पढ़ना है। इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर पहला चैप्टर है और दूसरा चैप्टर आपका है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम। तो हम आपको पहले चैप्टर के बारे में डिस्कस कर दे रहे हैं। पहला चैप्टर हमारा क्या है, कितने मार्क्स क्या कैसे आएंगे, सारा कुछ। इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर में आपको पढ़ना है कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन, यानी कंप्यूटर क्या होता है, ठीक। दूसरा पॉइंट, कंप्यूटर के जनरेशन्स, पांच के पांच जनरेशन्स आपको पढ़ने हैं, ठीक। कंप्यूटर का इनपुट और कंप्यूटर का आउटपुट, कंप्यूटर का हार्डवेयर क्या होता है और कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर क्या होता है। आपको इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने हैं, कंप्यूटर के इनपुट आउटपुट डिवाइस, कंप्यूटर का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर डिवाइस, ठीक, कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन, ठीक है, और डिवाइसेस में सभी डिवाइस जितने भी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं उन सभी का, ठीक है, और कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर डिवाइस क्या-क्या होते हैं, ठीक है, इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस। और दूसरा chapter introduction to operating system में ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, इसके फंक्शन क्या होते हैं, ये कितने टाइप का होता है, ठीक। दोनों चैप्टर से आपको O Level में 10 मार्क्स के क्वेश्चन आपको मिलेंगे, 10 नंबर के क्वेश्चन, ध्यान से सुनिएगा। पहला पेपर से 10 नंबर क्वेश्चन पहले और, और सेकंड दूसरे चैप्टर से 10 नंबर का क्वेश्चन आपका आएगा, ठीक। तीसरे चैप्टर के बारे में देखो, word processing, MS Word के बारे में। MS Word में क्या-क्या है, MS Word के बारे में पढ़ना है और लिब्रा ऑफिस के बारे में पढ़ना है। MS Word और लिब्रा ऑफिस दोनों के बारे में आपको पढ़ना है।
M S Word Libre Office, जिसका नाम चैप्टर में वर्ड प्रोसेसिंग है, उससे बीस नंबर का क्वेश्चन होएगा, यानी दस नंबर का, बीस नंबर का, यानी तीस नंबर का क्वेश्चन। ठीक, और चैप्टर नंबर थ्री के बाद तुम्हारा जो है spreadsheet, M S Excel, M S Excel, उसके फार्मूलेज सारी कुछ आपको स्प्रेडशीट यानी एम एस एक्सेल का बीस नंबर का आएगा। ठीक, चैप्टर नंबर फोर है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पीपीटी, जो आपके लिब्रा ऑफिस में भी होता है और एम एस ऑफिस में भी होता है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन से आपको बीस नंबर का क्वेश्चन मिलेगा, यानी कि इन चार चैप्टर से आपको सेवेंटी नंबर के क्वेश्चन आपको आएंगे। ठीक, अब आपका चैप्टर नंबर पांचवा है, ठीक है, intro introduction of internet, W W W क्या होता है, डोमेन क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, कॉपी उठाओ और लिखते रहना। डब्ल्यू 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 क्या होता है, डोमेन क्या होता है, सब डोमेन क्या होता है, होस्ट क्या होता है, पाथ क्या होता है, पोर्ट क्या होते हैं, ठीक, यूआरएल क्या होता है, ध्यान सुनिएगा, यूआरएल क्या होता है, इंटरनेट क्या होता है, आरपानेट क्या होता है, ठीक है, इतना आपको पढ़ना है introduction to internet and W W W में। ईमेल क्या होता है आप जानते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल में आपको जीमेल वगैरह सब पढ़ना है। सोशल नेटवर्क आपको पढ़ना है, सोशल नेटवर्क, सोशल नेटवर्क क्या है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, ट्विटर, सब के बारे में आपको पढ़ना है। E government services, electronic government services के बारे में आपको पढ़ना है। इस चैप्टर से आपको 20 नंबर का क्वेश्चन मिलेगा। इंटरनेट से आपके 20 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, इंटरनेट रिलेटेड 20 नंबर क्वेश्चन आपको Paper 1 में इन सभी अभी तक बताए गए चैप्टरों से मिलेगा। ठीक, क्या-क्या पढ़ना है इसके बारे में आप ध्यान से देखिएगा। ठीक है, अब लास्ट चैप्टर के बारे में देखते हैं, क्योंकि आपका 90 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है। ये सिक्स चैप्टर में, चैप्टर नंबर सिक्स दो पार्ट में है, सिक्स और सेवन, सेवन्थ और एट्थ चैप्टर। ठीक, इसमें यह है, पहला एक चैप्टर है digital financial tool and its application. Digital financial tool क्या होता है, डिजिटल फाइनेंशियल टूल में क्या-क्या होते हैं, ध्यान से सुनिएगा। डिजिटल फाइनेंशियल टूल में आपका इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, ध्यान सुनिएगा, यूपीआई, क्यूआर कोड, ठीक, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, ध्यान से सुनिएगा, हम्म, R T G S, N E F T, इन सब के बारे में आपको पूछेगा। हम्म? उसके बाद का चैप्टर क्या है, अदरवाइज फीचर्स स्किल और साइबर सिक्योरिटी के बारे में आपसे पूछेगा। साइबर सिक्योरिटी क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, इसके फंक्शंस ईटीसी। आप इस चैप्टर को पढ़ लेना, दस नंबर का क्वेश्चन आएगा, यानी टोटल आपके सौ नंबर के क्वेश्चन हो गए। और इसी से आपके दो तीन टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और प्रेजेंटेशन, जिसमें से आपको प्रैक्टिकल में हेल्प मिलेगा। प्रैक्टिकल में इन तीन चैप्टर से पूछा जाएगा, यानी कि रिटर्न आपका सौ नंबर, ध्यान से सुनिएगा, और आपका प्रैक्टिकल दो पार्ट में होता है, अस्सी नंबर का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है, और बीस नंबर का आपका वाइबा होता है, बीस का वाइबा, अस्सी का प्रैक्टिकल, यानी दोनों मिलाकर के दो सौ नंबर, ठीक है, दोनों मिलाकर के कितने नंबर, दो सौ नंबर। Paper वन रिटर्न से आपका साठ परसेंट O Level में एज्यूम होता है और प्रैक्टिकल से आपका चालीस परसेंट एज्यूम किया जाता है। साठ और चालीस मिलाकर के आपके सौ परसेंट बनते हैं, सौ नंबर इसी से बनाया जाएगा। सपोज करो कि आप जो है रिटर्न में सौ में सौ पा गए, प्रैक्टिकल में भी सौ में सौ पा गए, तो सौ में साठ परसेंट साठ नंबर और प्रैक्टिकल में सौ में चालीस परसेंट चालीस नंबर, यानी तुम्हारा सौ में सौ नंबर आया है, ठीक है। ऐसा होता नहीं है, आप इसी हिसाब से परसेंटेज कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। तो ये रहा Paper 1 का सिलेबस, Nielit द्वारा Paper 1 का सिलेबस। आपको Paper 2 का सिलेबस देखना है तो हमारे अगले वीडियो का जो यूआरएल है या फिर M2R2 syllabus के बारे में आप देख लेना, सर्च कर लेना, यूट्यूब से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा Syllabus O Level के Paper 1 M1 R5 का। किसी को कोई दिक्कत है तो आप सभी हमारी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आकर के कमेंट कर देना, ठीक है, आपको उसका रिप्लाई मैं दे दूंगा। आप सभी स्टूडेंट का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। यदि आपको इस चैप्टर को पढ़ने में, इस सिलेबस को जानने में मैंने हेल्प किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करना।